नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ vivo y33s में आप यहाँ पे एप्लीकेशन हाइड कैसे कर सकते हैं अपने होम स्क्रीन से। तो यहाँ पे एप्लीकेशन हाइड करने से पहले आप ऐप लॉक की वीडियो देख लेंगे, पहले आप ऐप लॉक कर लेंगे, उसके बाद एप्लीकेशन हाइड के लिए आप जाएंगे सेटिंग पे। इसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, आपको सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको प्राइवेसी एंड ऐप, ऐप इंक्रिप्शन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे मेरे फेस लॉक से ये डायरेक्ट खुल गया, अदरवाइज़ यहाँ पे आपको ऐप लॉक ड्रॉ करना पड़ता, ठीक है। अब यहाँ पे आपको हाइड ऐप का ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आप इस वाले सेक्शन पे हैं, मैं आपको दोबारा दिखा देती हूँ इस पे, तो यहाँ पे फेस लॉक का ऑप्शन आ रहा है ना, तो मैं यूज़ पासवर्ड पे क्लिक करके अपना पासवर्ड यूज़ करूँगी। अगर आपका इस टाइप से ऑप्शन डायरेक्ट खुल के आ रहा है तो आपका हाइड ऐप का ऑप्शन आएगा, तो आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो एप्लीकेशन हाइड करनी है उसको आप यहाँ पे क्लिक कर लेंगे, ओके कर लेंगे और यहाँ पे आपको इसे ऑन कर देना है। और इतनी सेटिंग करने के बाद यहाँ पे आपको इस पर क्लिक करना है और ये दोनों चीज़ें ऑन रहने देंगे और इसके बाद यहाँ पे ये पाँच मिनट का रहने देंगे, यानी कि आपका एप्लीकेशन हाइड करने के बाद बैकग्राउंड में पाँच मिनट तक रन करना चाहिए, या फिर आप उसका टाइम भी कम कर सकते हैं। तो ये एप्लीकेशन मैंने हाइड कर ली है और इसके बाद आप चाहें तो और भी एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हैं। इस टाइप से अनहाइड करना है तो यहाँ पे अनहाइड कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने एक एप्लीकेशन को हाइड कर लिया है, इसके बाद बैक कर लूँगी और यहाँ पे टू फिंगर से आप अपनी स्क्रीन को इस टाइप से करेंगे तो यहाँ पे आपका जिस जैसे कि मेरा फेस लॉक से खुल गया है ना, तो यहाँ पे आपका इस टाइप से ओपन हो जाएगा। टू फिंगर से ऑन करेंगे तो आपका यहाँ पे फेस लॉक भी काम करेगा, फिंगरप्रिंट लॉक भी काम करेगा अगर आपने सेट कर रखा है तो ऐप लॉक पे। तो आप देख सकते हैं कि ये हिडन ऐप्स आपके शो हो जाएंगे, या फिर अगर ऐप लॉक से खोलना चाहते हैं तो ऐप लॉक अपना यूज़ पे क्लिक करके ऐप लॉक ड्रॉ कर देंगे। तो इस टाइप से आप यहाँ पे तीनों तरीके से इसको देख सकते हैं। आई होप गाइज ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।